हेलो स्टूडेंट्स, मेरा नाम Aalekh Singh Rana है। Welcome to the Unacademy Foundation 9th and 10th YouTube channel. आज हम एक सफर पर जाने वाले हैं और उस सफर का नाम होने वाला है pangea और panthalassa का सफर। इन नामों को सुन के बच्चों डरने की जरूरत नहीं है, क्योंकि ये किसी डायनासोर का नाम नहीं है और ना ही ये किसी हॉलीवुड के मूवी के विलन का नाम है। ये नाम होने वाले हैं हमारे ज्योग्राफी से रिलेटेड और ये नाम होने वाले हैं हमारे बहुत बड़े ओशियन से रिलेटेड और ये नाम होने वाला एक हमारे सुपर कॉन्टिनेंट से रिलेटेड। तो आइए आगे चलते हैं इस सफर पे और बहुत सारे फैक्ट्स हम आज लर्न करके जाएंगे। तो हम स्टार्ट करते हैं pangea से कि pangea क्या था। तो pangea जो हुआ करता था, pangea हुआ करता था हमारा एक सुपर कॉन्टिनेंट और ये सुपर कॉन्टिनेंट एक टाइम आने के बाद डिवाइड हो जाता है और ये डिवाइड होता है दो पार्ट्स में और एक का नाम पड़ता है हमारा लॉरेशिया और एक का नाम पड़ता है गोंडवाना लैंड। तो क्या गोंडवाना लैंड आपने सुना है? आपने सुना होगा ये नाम जरूर, क्योंकि हमारा जो प्यारा भारत है वो भी गोंडवाना लैंड का ही पार्ट हुआ करता है, राइट। आगे चलते हैं कि इस चीज का एविडेंस किसने दिया, इसके बारे में बात हमसे किसने करी और इसके प्रूफ हमको किसने प्रोवाइड करवाए। तो इसके नाम हमको प्रोवाइड करवाए थे और इसका नाम था कॉन्टिनेंटल ड्रिफ्ट थ्योरी और इसके पीछे जो साइंटिस्ट थे वो थे हमारे अल्फ्रेड वैगनर। अल्फ्रेड वैगनर ने हमको बताया 1912 में कि कॉन्टिनेंटल ड्रिफ्ट, ड्रिफ्ट थ्योरी क्या होती है। और जब हम कॉन्टिनेंटल ड्रिफ्ट थ्योरी की बात करते हैं तो हमें इसके नाम से ही समझ में आता है कि हमारे जो कॉन्टिनेंट्स हैं ये कॉन्टिनेंट क्या करते हैं, ड्रिफ्ट करते हैं। आगे हम और इनके फैक्ट्स के बारे में जानेंगे कि क्या-क्या हमारे पास प्रूफ हैं जो प्रपोज करे थे अल्फ्रेड वैगनर ने, राइट। आगे जब हम चलते हैं तो हमें बहुत सारी चीजें इसमें देखने को मिलेगी और एविडेंस की जब हम बात करते हैं तो कुछ एविडेंस आपको यहां पर नजर आएंगे जो सपोर्ट करते हैं इस थ्योरी को। तो पहला जो एविडेंस रहने वाला है वो रहने वाला है फॉसिल एविडेंस और फॉसिल एविडेंस जो है वो हमें बताता है कि आज जो फॉसिल अगर इंडिया के लैंड एरिया पर अवेलेबल है वो ही हमको अफ्रीका के लैंड एरिया पर पे भी देखने को मिलेगा। और ये थ्योरी हमको बताती है, ये एविडेंस हमको बताते हैं कि जो कॉन्टिनेंटल ड्रिफ्ट थ्योरी दी गई थी वो कहीं ना कहीं रिलेटेड है, क्योंकि जो आज हमको फॉसिल यहां से अवेलेबल हो रहा है वो हमको दूसरे ही कॉन्टिनेंट से भी देखने को मिल रहा है। नेक्स्ट जो इसमें हमको एविडेंस देखने को मिलता है वो नेक्स्ट एविडेंस हमको देखने को मिलता है जिसका नाम है हमारा rock strata. What is rock strata? Rock strata जो है वो सिमिलर जियोलॉजिकल फॉर्मेशन है रॉक्स का, कि आज जहां पर मैं खड़ा हुआ हूं उसका जो फॉर्मेशन हुआ था वो किसी पर्टिकुलर टाइप से हुआ था, और जहां पर आप बैठे हुए हैं उस रॉक का भी जो फॉर्मेशन हुआ था वो सेम इसी जगह पर हुआ था, और इसी टाइप की फॉर्मेशन हमको देखने को मिलती है जो प्रूफ करता है कि हाँ ये चीजें एक जैसी ही हैं। अगर मैं एग्जाम्पल लूं तो आज ऑस्ट्रेलिया में मुझे जो रॉक टाइप देखने को मिल रहा है वही मुझे इंडिया में भी देखने को मिल रहा है। वो हमको एक एविडेंस देती है कि हाँ ये जो कॉन्टिनेंट्स, करंट कॉन्टिनेंट्स हैं ये सारे सिमिलर थे, ये सारे कॉन्टिनेंट्स जुड़े हुए थे। एक और हम एविडेंस की बात करते हैं, फिट ऑफ द कॉन्टिनेंट। जब हम फिट ऑफ द कॉन्टिनेंट की बात करते हैं तो पजल तो बच्चों आप सभी ने बचपन में खेला होगा, और जब हम पजल की बात करते हैं तो ये जो अल्फ्रेड वैगनर हमारे साइंटिस्ट थे उन्होंने बोला कि आप अब पजल को खेलिए लेकिन आप अब वर्ल्ड को जोड़िए, और जब आप इनको जोड़ेंगे तो आपको समझ में आएगा कि ये सारी इनकी जो बाउंड्रीज हैं वो एक दूसरे के साथ फिट हो जाएंगी और मर्ज हो जाएंगी। तो ये भी एक एविडेंस हमको देखने को मिलता है हमारी कॉन्टिनेंटल ड्रिफ्ट थ्योरी में कि सारे कॉन्टिनेंट हमारे जो थे वो कनेक्टेड हुआ करते थे। आगे जब हम इसमें देखते हैं हमको पता चलता है कि फॉर्मेशन ऑफ ब्रेकिंग कब हुआ Pangea का। और जब मैं फॉर्मेशन की बात करूंगा आपके साथ तो फॉर्मेशन हमको देखने को मिलता है इसका अराउंड आज से 335 मिलियन ईयर एगो पहले, आज से इतनी साल पहले जो हमारे कॉन्टिनेंट्स थे वो एक दूसरे के साथ मर्ज होते हैं और क्या बनाते हैं, एक सुपर कॉन्टिनेंट बनाते हैं जिसका नाम पड़ता है Pangea. नेक्स्ट, अब जब हमने इनको जोड़ दिया है तो इनको तोड़ना भी हमारा ही काम है, क्योंकि आज जिस वे में हम इनको देखते हैं करंट टाइप में तो हमें पता होना चाहिए कि ये कब टूटे। तो अप्रॉक्सीमेटली इनका जो ब्रेकिंग होना स्टार्ट हुआ, ये एक दूसरे से डाइवर्ज होना स्टार्ट हुए, ये स्टार्ट होते हैं 175 मिलियंस ईयर एगो पहले। काफी लंबा टाइम पीरियड है ये, 100 दिन 100 साल पुरानी प्रोसेस नहीं है। आगे और हम देखते हैं कि क्या-क्या होता है इसमें, क्या इंपैक्ट पड़ता है हमारा कॉन्टिनेंटल ड्रिफ्ट थ्योरी की जब हम बात करते हैं, और वो किस पे हम इंपैक्ट डालने की बात कर रहे हैं, अर्थ की जियोलॉजी पर हम इंपैक्ट डालने की बात करते हैं। तो हमको सबसे पहले देखने को मिलता है माउंटेन्स का फॉर्मेशन। आपको ये बात जान के हैरानी होगी कि इंडो ऑस्ट्रेलियन प्लेट और यूरेशियन प्लेट जब एक दूसरे से टकराई थी तो वहां पर हिमालय का फॉर्मेशन हुआ, और आज भी हिमालय की हाइट हर साल बढ़ रही है। तो एक तो एविडेंस ये है कि माउंटेन्स का फॉर्मेशन हो रहा है। नेक्स्ट जो है वो सी फ्लोर स्प्रेड हो रहे हैं, सी फ्लोर जो है वो स्प्रेड हो जाते हैं, इससे ये भी एक हमारे जियोलॉजिकल अर्थ पे असर देखने को मिलता है। हमको और भी वॉल्केनिक एक्टिविटीज देखने को मिलती है, जिसमें हम वॉल्केनो की बात करेंगे, जिसमें वॉल्केनिक इरप्शन हो रहा है, ज्वालामुखी फट रहे हैं, लावा निकल रहा है, मैग्मा निकल रहा है, तो वो भी हमको इम्पैक्ट देखने को मिलता है। तो ये हो गई बात हमारे Pangea की। लेकिन आप बोलेंगे कि सर एक Panthalassa भी था जो बड़ा डरावना सा नाम था, तो Panthalassa क्या था? Panthalassa जो हुआ करता था, Panthalassa वो था जब उसका फॉर्मेशन ऐसे स्टार्ट होता है कि जब हमारे कॉन्टिनेंट्स एक दूसरे के साथ जुड़ना स्टार्ट करते हैं आज से 335 मिलियन ईयर एगो पहले, तो जितना भी वाटर बॉडी थी वो सारा एक हो जाता है और उसी का हमने नाम दिया था Panthalassa, राइट। तो Panthalassa हमको देखने को मिला। Panthalassa इतना ही बड़ी वाटर बॉडी थी जो कवर करे हुई थी पूरे Pangea को चारों तरफ से, तो Panthalassa हमारा ओशियन था और जब ये कॉन्टिनेंट डिवाइड हुए वही Panthalassa आज अलग-अलग oceans के नाम से जाना जाता है। आगे इसमें हम और देखते हैं मॉडर्न अंडरस्टैंडिंग क्या है प्लेट टेक्टोनिक मूवमेंट्स की। जब हम प्लेट टेक्टोनिक मूवमेंट्स की बात करते हैं तो हमें यह पता चला अल्फ्रेड वैगनर के थ्रू कि जो प्लेट्स हैं उनमें कंटिन्यूसली मूवमेंट्स होता है, वो स्टैटिक फॉर्म में नहीं होती है, वो ऑलवेज मोशन फॉर्म में होती है। हमको फील क्यों नहीं होता है? हमको फील इसलिए नहीं होता है क्योंकि वो इतनी बड़ी प्लेट्स हैं और हम छोटे-छोटे से प्राणी हैं, हमारे ऊपर उसका इंपैक्ट देखने को नहीं मिलता है। लेकिन जब उसमें बहुत ज्यादा इंपैक्ट देखने को मिलता है तो वो हम लोग भी फील कर पाते हैं। और हम लोग कैसे फील कर पाते हैं? हम लोग फील कर पाते हैं उसको सिस्मिक एक्टिविटीज के through. What is seismic activity? तो जब मैं सिस्मिक एक्टिविटी का नाम ले रहा हूं इसका मतलब मैं बात कर रहा हूं यहां पर अर्थक्वेक की। सिस्मिक एक्टिविटी तीन टाइप की होती है। पहली होती है प्राइमरी, सेकेंडरी और टर्शरी। टर्शरी वाली को हम लव वेव्स भी कहते हैं, जो सबसे ज्यादा डिजास्ट्रस होती है हमारी अर्थ के लिए, उसी को हम भूकंप कहते हैं, उसी को हम अर्थक्वेक कहते हैं, जो हमारी अर्थ के सरफेस पर तबाही लेके आ जाता है। नेक्स्ट हमको देखने को मिलता है यहाँ पर subduction zone. What is subduction zone? Subduction zone ये होता है कि ये एक प्लेट है और एक ये प्लेट है, तो एक प्लेट ने क्या कर दिया है, दूसरी प्लेट के ऊपर जब ये कोलाइड होते हैं तो सेकंड प्लेट उसके ऊपर चले जाती है और फर्स्ट प्लेट जो है वो नीचे चले जाती है। और इसका कॉज ये होता है कि हमको वॉल्केनिक इरप्शन एक्टिविटीज देखने को मिलती है, हमको ज्वालामुखी विस्फोट देखने को मिलते हैं। आगे बढ़ते हैं और इंटरेस्टिंग फैक्ट्स की तरफ।
कंक्लूजन अगर हम देखते हैं तो क्या कंक्लूजन हमारे सामने निकल के आता है, तो जब कंक्लूजन निकल के आएगा तो कंक्लूजन निकल के ये आता है कॉन्टिनेंटल ड्रिफ्ट थ्योरी का कि जियोलॉजिकल एवोल्यूशन हुआ। जियोलॉजिकल एवोल्यूशन मींस व्हाट? जब मैं कॉन्टिनेंटल ड्रिफ्ट थ्योरी की बात करता हूं तो इसने रिवॉल्यूशन लेके आया है हमारी अंडरस्टैंडिंग बढ़ाने के लिए कि अर्थ की जियोलॉजिकल हिस्ट्री क्या रही है। अगर अल्फ्रेड वैगनर हमको नहीं बताते तो हमें पता नहीं चलता कि ये जो अलग-अलग इतने जायंट कॉन्टिनेंट्स हैं ये कभी सुपर कॉन्टिनेंट हुआ करता था, ये सिर्फ एक ही पार्ट हुआ करता था। नेक्स्ट है प्रैक्टिकल एप्लीकेशन हमको यहां पर देखने को मिलती है। ये थ्योरी हेल्प करती है हमको प्रिडिक्ट करने में। क्या-क्या हम प्रिडिक्ट कर सकते हैं इससे? हम प्रिडिक्ट कर सकते हैं अर्थक्वेक को, वॉल्केनिक इरप्शन को और अदर नेचुरल ऑकरेंसेस को हम लोग प्रेडिक्ट कर पाते हैं। लास्ट में जो बात करूंगा वो एनवायरमेंटल इंपैक्ट है, और एनवायरमेंटल इंपैक्ट में हमको हेल्प होती है कि हम अंडरस्टैंड कर पा रहे हैं यहाँ पर प्लेट टेक्टोनिक मूवमेंट्स को और जितने भी एनवायरमेंटल चेंजेस हो रहे हैं उन सारी चीजों को। आई होप आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो हमारे चैनल के साथ जुड़िए, लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए। Thank you very much.